जारी अठारों एसेयली खेलकूद मां पदक को आशा गरियेको और को खेल जुडो लेपनी नेपाल लाई निरास बनाया को छा बेक्तिकर तर्फ आठ खेलाडी को प्रतिस्वर्दा सकेंदा कसाईली पनी जीत हात पार ना सकेंदान। काशे पदक का लागी भागो खेल मां पुनम काजकिस्तान की जरी ना राइफ होबा संग इपन माने हार ना पुगिन। पुनम ले तीनोटा स्रीडो प्राप्त गरे पसी सजीले इपन मा जरी ना लाई नतिजा सुम्पीन। पुरिस 38 केजी मुनी तोल समह को प्रतिशपरदामा श्रीराम मकाजू ताजाकिस्तान का खेलाडी संग पराजित हुदै पईलो चरन बाटे बाहिरिये। 100 केजी मुनी को तोल मा रविन स्ट्रेषट प्री क्वार्टर फाइनल मा उजबेकिस्तान का सिराली जुरेव संग पराजित भाईब। सुक्रबार का खेल संगाई नेपाली जुडो को बेक्तिगत तरफ को सबै प्रतिशपरदा सकी एको छा। ये सगी मैला 22 केजी मुनी तेविका खड़का, संताउन न केजी मुनी मनिता स्ट्रेषट, 63 केजी मुनी ओलमपीन तथा दशनी एसली खेलकूत की सोण पतक बिजेता फुपुल आमुखतरी, पूरुस 66 केजी मुनी इंद्रबाहदुर स्ट्रेषट र पूरुस 73 केजी मु पंद्रों वरियता का लागी आज हुनु पर ने खेल मा किर्गिस्तान ले वाको बर दिये पसी नेपाल खेल न खेली का नई पंद्रों भायको हो। रजत जितेगो हो। बिहाना सवा साथ बजे बाता खेल सुर होने छाँ अगिला दुई खेल मा युटे प्लेइंग 11 रहेको नेपाल को ट्रोली मा मलेशिया बिरुद्द खेलता केई परिवर्तन होने संभाब नापनी छाँ 15 वर को खेल मा नेपाल ले मलेशिया संग पराजित होनु परेको छाई ना संद2002 मा भायको ACC ट्रोली मा नेपाल ले मलेशिया लाई 25 रन ले पराजित गरेको थियो तिस्ते 2010 को ACC Trophy Elite मा नेपाल ले मलेसिया लाई 8 रन ले पराजित गरे को थियो भने, 2012 मा भायको डिविजन 4 मा नेपाल ले मलेसिया माथी 10 विकेट को सांदार जित हाथ पारे को थियो 2012 कई SEC Trophy Elite मा नेपाल ले मलिसियाला 21 रन ले हराया को थियो भने 2014 को SEC Premier League मा नेपाल 5 उइकेट ले बिज़ई भाय को थियो